बुतवार का दिन आटो सेक्टर की खबरों से भरा हुआ रहा अगर आपने कुछ मिस कर दिया है तो चिंता मत कीजिए हम आपके लिए लाए हैं आटो मोबेल इंडस्ट्री से जुड़ी बड़ी खबरे देश की सबसे बड़ी वहाँ निर्मादा कंपनी टाटा मोटर्स ने अपनी मशूर हैच बैक कार आल्ट्रोस के नए आई टर्बो वैरियंट को पेश किया है पेहदी आकर्शक लुक और दमदार इंजन शमता से सजीज कार में कंपनी ने कई अत्यादूनिक फीचर्स और तपनीक को शामिल किया है फिलहाल इस कार को केवल प्रदर्शित मांतर किया है इसकी बुकिंग आज से यानि की 14 जनवरी से शुरू हो रही है सालों के लंबे इंतजार और अटकलों के बाद टेसला के सीओ एलन मस्क ने आखरकार टेसला को बंगलोर में कंपनी के रूप में रेजिस्टर करके इंडिया में एंट्री कर ली है कंपनी रेजिस्ट ये शो 11 जनवरी से शुरू हो चुका है और 14 जनवरी यानि कि आज तक चलेगा शो के दोरान कंपनी बहतरीन टेक्नो फ्रेंडली डिवाइस और आईडिया पेश कर रही है इस बीच जनरल मोटर्स की तरफ से पेश की गई उड़ने वाली कार ने लोगों का ध्यान अपनी और खीचा है ये कार उड़तो सकती है साथ में बिना ड्राइवर के रफ्तार भी पकड़ सकती है ये सेल्फ ड्राइविंग वीकल अपने आप उड़ान भर सकता है और आसानी से लैंड कर सकता है इस कार की सबसे खास बात यह है कि इसके जरिया ट्राफिक जैम की समस्या से बचा जा सकता है ये कार आपको सडकों की ऊपर हवाई सेर कराएगी तो यह थी आटो सेक्टर से जुड़ी कुछ बड़ी खबरें आपको कैसा लगा हमारा वीडियो में कॉमें सेक्षिन में बताएं बाकि देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए सबस्क्र